नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel Bhole Bhandari में आपका स्वागत है। आज हम जानने वाले हैं indian oil की png gas connection लेने के लिए हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स देने होंगे, यानी कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स देकर हम indian oil की png gas connection का सुविधा ले सकते हैं। साथ ही हम जानेंगे कितने कम से कम पेमेंट करके हम indian oil की png gas connection ले सकते हैं, यानी कि कौन सा ऑफर आपके लिए बेहतर होगा अगर आप indian oil की png gas connection लेना चाहते हैं तो। और साथ ही हम जानेंगे मात्र मात्र साठ रुपया देकर हम indian oil की png gas connection की सुविधा कैसे ले सकते हैं। तो आइए देखते हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको देने होंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स देने होंगे। देखिए, जैसा कि यहाँ पे मेंशन है, अभी पंजीकरण करवाए मात्र पहचान पत्र एवं पते का प्रमाण पत्र देकर, यानी कि आपको गैस कनेक्शन लेने हैं तो ये डॉक्यूमेंट्स देने होंगे, पहचान पत्र एवं पते का प्रमाण पत्र। तो आइए आपको डिटेल्स में बताते हैं कि कौन-कौन सा आपके, आपका जो डॉक्यूमेंट्स होगा वो पहचान पत्र के लिए होगा, कौन सा डॉक्यूमेंट्स आपका प्रमाण पते का प्रमाण पत्र के लिए होगा। तो आइए देखते हैं। जैसा कि यहाँ पे मेंशन है documents required for png connection. अगर आपके पास आधार कार्ड है, इलेक्शन कमीशन कार्ड जो वोटर कार्ड्स के नाम से प्रचलित है, driving licence, rental agreement, lease agreement, utility bill में आपका वाटर और इलेक्ट्रिसिटी बिल आ जाएगा। तो यानी अगर आप जिस राज्य के नागरिक हैं, अगर आप उसी राज्य में रह रहे हैं तो आप मात्र या सिर्फ आधार कार्ड या वोटर कार्ड या पासपोर्ट कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स देकर आप indian oil की png gas connection ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप किसी अन्य राज्य के नागरिक हैं और किसी अन्य राज्य में रह रहे हैं तो आपको इस केस में आधार कार्ड, वोटर कार्ड या पासपोर्ट किसी एक डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको साथ ही साथ रेंटल एग्रीमेंट या वाटर और इलेक्ट्रिसिटी बिल आपको देने होंगे। तो पते का प्रमाण पत्र उनको देना होगा जो किसी अन्य राज्य के नागरिक हैं और किसी अन्य राज्य में रह रहे हैं, उनके लिए है ये पते का प्रमाण पत्र। आइए दोस्तों, स्कीम की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कौन सा स्कीम आपके लिए बेहतर होने वाला है। तो आइए देखते हैं दोस्तों, इंतज़ार की घड़ी समाप्त होती है जिसका था हमें इंतज़ार।
तो आइए देखते हैं कौन सा ऑफ़र है आपके लिए बेहतर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे स्कीम ए, ए फिर हम बात करेंगे स्कीम बी और फिर स्कीम सी और स्कीम डी की भी बात करेंगे। Scheme A B C D समझने से पहले मैं दो चीज़ों आपको समझा देना चाहता हूं दोस्तों, ताकि आपको स्कीम समझने में कोई परेशानी ना हो, ईएमआई ऑफ़र समझने में आपको कोई परेशानी ना हो। तो सबसे पहले आपको ये टर्म्स जानने हैं। ईएमआई में जो यहाँ पे जैसा मेंशन है अपफ्रंट स्कीम, यानी कि अपफ्रंट स्कीम मतलब अपफ्रंट का मतलब क्या होता है, और साथ ही हम जानेंगे बायो बाय मंथली का मतलब क्या होता है। तो सबसे पहले मैं आपको अपफ्रंट अपफ्रंट का मतलब बता देना चाहता हूँ। अपफ्रंट शब्द का मतलब दोस्तों ये होता है, मतलब प्रीपेड, कोई भी चीज़ का मतलब कोई भी सुविधा लेने से पहले हम लोग जिसका पेमेंट करते हैं उससे अपफ्रंट कहते हैं। जैसा एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं, जैसे आप मोबाइल चलाते हैं, मोबाइल में रिचार्ज करवाते हैं, तो मोबाइल में रिचार्ज पहले करवा लेते हैं, उसके बाद आपको टॉक टाइम मिलता है कि आप इतना अट्ठाईस दिन या तीस दिन तक बात कर सकते हैं। तो यानी कि आप सुविधा लेने से पहले जिस चीज़ के लिए आप पेमेंट करते हैं उसको अपफ्रंट पेमेंट कहा जाता है, ठीक। और बायो मंथली का मतलब आपको ये बता देना चाहता हूँ, बायो मंथली यानी कि दो महीने में एक बार, ठीक है दोस्तों। तो आप उम्मीद है कि समझ गए होंगे अपफ्रंट का मतलब क्या होता है और बायो मंथली का मतलब क्या होता है। तो अब आइए स्कीम ए की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि देखिए, आप स्कीम ए के तहत indian oil के png gas connection लेना चाहते हैं तो मात्र छः हज़ार छः सौ अठारह रुपीज़ देकर आप indian oil की png gas connection ले सकते हैं, ठीक। इसमें देखिए आपको कौन-कौन से चार्जेस देने होंगे। इसमें up front payment six thousand, up front payment जैसा कि आपको अभी बताया, यानी कनेक्शन होने से पहले आपको ये पेमेंट देने होंगे। जैसे कि मोबाइल में कहीं बात करने से पहले जैसे आपको रिचार्ज कराना होता है, वैसे ही कनेक्शन करने के पहले ही आपको ये छः हज़ार देकर रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। अप फ्रंट पेमेंट के तौर पे ये हो गया। साथ ही रिफंडेबल पेमेंट सिक्योरिटी डिपॉजिट, यानी कि आप कनेक्शन कभी भी जब भी डिस्कनेक्ट कराते हैं तो पाँच सौ रुपये जो होंगे ये आपके अकाउंट में आ जाएंगे। और साथ ही ये जीएसटी जो है आपका लगेगा एक सौ अठारह रुपया, यानी कि टोटल छः हज़ार छः सौ अठारह रुपीज़ देकर आप indian oil की png gas connection ले सकते हैं स्कीम ए के तहत।
ठीक, अब बात करते हैं स्कीम बी यानी कि E M I one. E M I one के तहत आप indian oil की पीएनजी गैस कनेक्शन लेना चाहते हैं दोस्तों, तो आपको इसमें इसमें देने होंगे अपफ्रंट पेमेंट के तौर पे थ्री थाउजेंड यानी तीन हज़ार अपफ्रंट पेमेंट हो गया आपका। फिर यानी दो सौ पचास रुपीज़ बाय मंथली यानी कि दो महीने में एक बार आपको दो सौ पचास रुपया देना होगा। और साथ ही आपको पाँच सौ रुपीज़ देने होंगे सिक्योरिटी डिपॉजिट और साथ ही आपका ये एडमिनिस्ट्रेटिव यानी जीएसटी चार्ज जो होगा चार सौ तेरह रुपीज़, यानी कि कुल मिलाकर आप ई एम आई वन यानी स्कीम बी के तहत indian oil की पीएनजी गैस कनेक्शन लेना चाहते हैं तो मात्र तीन हज़ार नौ सौ तेरह रुपया देकर आप indian oil की पीएनजी गैस कनेक्शन ले सकते हैं। बाकी का पेमेंट जो होगा आपका दो सौ पचास, दो सौ पचास करके यानी कि आप दो साल में दे सकते हैं, यानी कि दो महीने में एक बार आपको दो सौ पचास रुपीज़ देने होंगे। तो आइए अब देखते हैं कितना कुल पेमेंट यानी टोटल पेमेंट कितना हमको देना होगा। यानी कि आप कनेक्शन लेने से पहले आपने तीन हज़ार नौ सौ तेरह रुपया दे दिया और बाकी के जो आपके पैसे हुए दो सौ पचास करके आप दो साल देंगे, यानी दो साल में दो महीने में एक बार दिए, ठीक। तो यानी कि दो साल में कितना दिन हो गया, दो साल में कितने महीने हो गए, बारह महीने आपको पेमेंट करने हैं मात्र। यानी कि दो सौ पचास करके आपने बारह मंथ पेमेंट किया तो तीन हज़ार टोटल आपके ये हो गए। और कनेक्शन लेने से पहले आपने ये दिया था पेमेंट तीन हज़ार नौ सौ तेरह का, तीन हज़ार नौ सौ तेरह प्लस तीन हज़ार यानी कि छः हज़ार नौ सौ तेरह रुपीज आपका टोटल कॉस्ट पड़ जाएगा अगर स्कीम बी के तहत आप indian oil की पीएनजी गैस कनेक्शन लेना चाहते हैं तो। यहाँ पे आपका जो डिफरेंस आएगा चार सौ तेरह माइनस एक सौ अठारह यानी कि दो सौ पंचानवे रुपया का अंतर आपको आएगा। वो भी जो अंतर होगा मात्र जीएसटी चार्ज में, यानी कि टोटल जैसे कि आपने अपफ्रंट स्कीम यानी स्कीम ए के तहत कनेक्शन लिया तो छः हज़ार छः सौ अठारह में हो गया, जबकि स्कीम बी के तहत आपने कनेक्शन लिया तो छः हज़ार नौ सौ तेरह रुपया में हो गया। यहाँ पे जो आपका चार्ज बढ़ा वो केवल अठारह परसेंट जी एस टी का, यहाँ एक सौ अठारह था, यहाँ पे चार सौ तेरह हो गया। बस दोस्तों ये जो आपका डिफरेंस जो आएगा ना, कोई भी स्कीम लीजिए उसमें आपका डिफरेंस केवल एडमिनिस्ट्रेटिव चार्ज का ही आएगा। अब आइए बात करते हैं ई एम आई टू यानी स्कीम सी। स्कीम सी के तहत आप indian oil के पीएनजी गैस कनेक्शन लेना चाहते हैं तो मात्र एक हज़ार सात सौ पचहत्तर रुपया देकर आप indian oil की पीएनजी गैस कनेक्शन ले सकते हैं। और बाकी का जो पैसा है आपको चार साल में देना है, दो सौ पचास दो महीने में एक बार करके, यानी चार साल तक आपको पेमेंट करने होंगे दो सौ पचास का, वो भी दो महीने में एक बार, यानी कि चार साल में चौबीस महीना आपको पेमेंट करना होगा। चार महीना में अड़तालीस महीने हुए तो दो महीने में एक बार दे रहे हैं आप, यानी कि चौबीस महीने में आपको पेमेंट करने होंगे, यानी दो सौ पचास करके आपने चौबीस महीने दिए तो आपके छः हज़ार रुपीज़ ये हो गए और एक हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपया आप, सॉरी, एक हज़ार सात सौ पचहत्तर रुपया आपने कनेक्शन लेने के पहले दिया था, यानी कि एक हज़ार सात सौ पचहत्तर प्लस छः हज़ार रुपया आपने इंस्टॉलमेंट पे दिया चार साल तक, यानी टोटल कॉस्ट आपके हो गए सात हज़ार सात सौ पचहत्तर रुपया पूरे कनेक्शन का कॉस्ट पड़ गया। इसमें देखिए मैंने आपको बताया ना, यहाँ पे केवल आपका अंतर जो आएगा, अगर आप स्कीम ए के तहत गैस कनेक्शन लेते हैं तो छः हज़ार छः सौ अठारह में हो जाएगा, जबकि स्कीम सी यानी ई एम आई टू के तहत गैस कनेक्शन लेते हैं तो सात हज़ार सात सौ पचहत्तर पड़ेगा। ये जो आपका डिफरेंस आ रहा है, डिफरेंस सिर्फ बारह सौ पचहत्तर रुपया जो है इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव चार्ज में ही आएगा। एडमिनिस्ट्रेटिव चार्ज ज़्यादा लगेगा क्योंकि आप जितना दिन ज़्यादा सरकार का पैसा रखेंगे उतना ही ज़्यादा आपका जीएसटी चार्ज लगेगा। ईएमआई तो आपका उसमें ईएमआई में कोई फ़र्क नहीं पड़ना है, बस फ़र्क पड़ना है सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव चार्ज में। आइए दोस्तों सब अब बात करते हैं स्कीम डी। स्कीम डी के तहत आप कैसे कनेक्शन लेंगे। अगर स्कीम डी की बात की जाए तो इसमें देखिए अपफ्रंट पेमेंट, कोई अपफ्रंट पेमेंट नहीं है, साथ ही इसमें इसमें अपफ्रंट पेमेंट कोई नहीं है, कोई भी इंस्टॉलमेंट पे आपको पे नहीं करना है, मात्र यहाँ पे आपको रेंटल देने हैं सिक्सटी रुपीज़ पर मंथ, और साथ ही रिफंडेबल डिपॉजिट जो है इसमें फाइव हंड्रेड फाइव हंड्रेड सब में आपका ये पेमेंट सिक्योरिटी डिपॉजिट होगा, और यहाँ पे आपका जो जीएसटी होगा मात्र एक सौ अठारह होगा, यानी स्कीम ए में भी एक सौ अठारह और स्कीम डी में भी मात्र एक सौ अठारह रुपीज़ आपको देने होंगे, यानी छः सौ अठारह रुपया, मात्र छः सौ अठारह रुपया देकर स्कीम डी के तहत आप indian oil की पीएनजी गैस कनेक्शन की सुविधा ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ये है, आपको यहाँ पे कोई भी ईएमआई चार्ज पे नहीं करना है, ये रेंटल है। इसमें आप जितना गैस कंज्यूम करेंगे उसका पैसा देना होगा और साथ ही साठ रुपीज पर मंथ देने होंगे। यानी कि आप अगर बीस यूनिट गैस यूज करते हैं तो आपको बीस यूनिट के पैसा देने होंगे और साथ ही साथ साठ रुपया आपको रेंट देना होगा आपने जो गैस कनेक्शन लिया है, क्योंकि ये स्कीम जो है रेंटल है। जैसे कि मान के चलिए आपने कोई भी घर, एग्जाम्पल के तौर पे समझिए कि कोई भी घर आपने रेंट पे ले लिया, तो आप बिजली बिल जितना यूज़ करते हैं उतना देते हैं, और रेंट का महीना जो होता है क्या होता है आपका फिक्स होता है कि पंद्रह सौ का मेरा रूम है तो हर महीने में पंद्रह सौ देना है। लेकिन बिजली बिल जो होगा क्या होगा, अप डाउन, कभी हो सकता है ठंड का मौसम है तो सौ रुपया आया, लेकिन गर्मी का मौसम है तो हो सकता है आपने ज़्यादा कुछ यूज किया तो पाँच सौ भी आ सकता है। ठीक वैसे ही आपका रेंट जो होगा साठ रुपीज़ फिक्स होंगे, लेकिन आपका जो कंजप्शन होगा वो फ्लक्चुएट करते रहेगा। वो आप जितना ज़्यादा कंज्यूम करेंगे उसके हिसाब से आपका बिल आएगा। उम्मीद है दोस्तों आपको सब कुछ समझ में आ गई होगी। अगर कोई भी आपका क्वेरी हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, कमेंट में हमसे पूछ सकते।